नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं उत्तराखंड लाइव, मैं हूँ आपके साथ शिल्पा तोमर। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने नई दिल्ली में उत्तराखण्ड निवास का आज लोकार्पण किया। उत्तराखण्ड निवास को भव्य रूप दिया गया। इसमें 50 से ज्यादा कमरे बनाए गए हैं। उत्तराखंड से जरूरी काम के लिए अगर कोई दिल्ली जाएगा तो दिल्ली जाने वाले लोग इस उत्तराखण्ड निवास में ठहर सकेंगे, उनके लिए सहूलियत हो जाएगी। ये व्यवस्था वहां पर करवाई गई है। 50 कमरे इस उत्तराखण्ड निवास में बनवाए गए हैं। दरअसल नई दिल्ली स्थित उत्तराखण्ड निवास का लोकार्पण भी राज्य स्थापना दिवस के कार्यक्रमों में शामिल था, लेकिन 4 नवंबर को अल्मोड़ा जिले के सल्ट में जो भीषण सड़क हादसा हुआ, उस हादसे में जिन 36 लोगों की जान गई, उसके बाद धामी सरकार ने सारे बड़े सांस्कृतिक कार्यक्रमों को रद्द करने का फैसला लिया और इसीलिए आज नई दिल्ली में उत्तराखण्ड निवास का लोकार्पण भी सादगी के साथ किया गया। cmdhami ने इस दौरान कहा, नई दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी है। राज्य के लोग और अधिकारी उत्तराखंड से यहाँ आते जाते रहते हैं। कभी उत्तराखंड सदन की क्षमता बहुत कम हुआ करती थी, लेकिन इस नए भवन का निर्माण इसी समस्या के समाधान के तौर पर बनाया गया है। इसको ध्यान में रखते हुए ही यह नया निवास तैयार करवाया गया है। उत्तराखण्ड निवास में 50 से ज्यादा कमरे इसीलिए बनवाए गए। यहाँ पर अतिथियों के रुकने के लिए डॉर्मेट्री भी बनवाई गई है। उत्तराखण्ड निवास के निर्माण में राज्य की सांस्कृतिक विविधताओं को दर्शाया गया, यानी कि राज्य की जो संस्कृति है, जो कल्चर है राज्य का, उसको भी वहां पर दर्शाया गया है। उसकी वास्तुकला भी दर्शनीय रखी गई है। उत्तराखण्ड निवास के निर्माण में गुणवत्ता का खासा ध्यान रखा गया। पीओपी, टाइल्स, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण सबके सब उच्च गुणवत्ता के लगाए गए हैं, यानी कि हाई क्वालिटी लगाई गई हैं।
उत्तराखंड के लोगों को आ, सभी उत्तराखंड के लोगों को एक लंबे समय से प्रतीक्षा थी कि एक उत्तराखंड निवास बनकर हमारा जो है यहाँ पर तैयार हो और सब लोगों को यहाँ पर जब दिल्ली के लिए दिल्ली आते हैं या अन्य स्थानों से अन्य स्थानों को प्रस्थान करते हैं तो आज वो प्रतीक्षा हमारी पूरी हुई है। और ये उत्तराखंड निवास हमारी लोक कला, लोक संस्कृति जो हमारी विरासत है उसको बढ़ाने का काम भी करेगा और सभी के लिए सुविधा हो, सब सुविधा होगी। मैं इस अवसर पर सभी इस निर्माण कार्य में, इस निवास को बनाने में हमारे सभी मजदूर भाइयों का, सभी संस्थाओं का, सभी हमारे अधिकारियों का, सभी जनप्रतिनिधियों का, सबका हृदय से धन्यवाद करता हूं जिन्होंने इसको बनाने में और ये हमारी लोक कला, लोक संस्कृति को बढ़ाने के साथ साथ जो हमारे स्थानीय उत्पाद हैं उन स्थानीय उत्पादों के लिए भी एक बड़ा केंद्र होगा। लोग यहाँ से उसकी खरीदारी कर पाएंगे। हमारा प्रयास होगा कि इसमें हमारे उत्तराखंड के जो पारंपरिक व्यंजन हैं वो व्यंजन आने वाले अतिथियों को मिले और हमारे प्रवासी भाई बहन जो देश में अनेक स्थानों पर रहते हैं उनको भी उनको भी उनको भी इस निवास के बनने से यहाँ से सुविधा प्राप्त होगी।
वहीं उत्तराखंड के चार धामों समेत पंच केदारों के कपाट बंद होने का सिलसिला अब अंतिम चरणों में पहुँच चुका है। सबसे पहले उच्च हिमालयी क्षेत्र में स्थित चतुर्थ केदार रुद्रधाम के कपाट बंद किए गए, जबकि आगामी 17 नवंबर को badarinath धाम के कपाट भी बंद कर दिए जाएँगे। ऐसे में badarinath धाम की यात्रा अपने अंतिम दौर में है, लिहाजा बड़े से बड़ी संख्या में तीर्थयात्री दर्शन करने के लिए वहां पर पहुँच रहे हैं। अब तक 13 लाख से ज्यादा तीर्थयात्री भगवान बद्री विशाल के दर्शन कर चुके हैं और ये संख्या अभी और बढ़ने का अनुमान, क्योंकि अभी 6 नवंबर हुई है, 17 नवंबर से पहले पहले कोशिश की जाएगी ज्यादा से ज्यादा श्रद्धालुओं की तरफ से कि दर्शन कर लिए जाए और इसीलिए माना जा रहा है कि 13 लाख तक अब तक ये श्रद्धालुओं का जो आंकड़ा पहुंचा है ये 15 लाख तक पहुंच सकता है। बात अगर badarinath धाम की करें तो यहाँ पर लगातार श्रद्धालुओं की आमद बढ़ती जा रही है, जैसे कि हमने आपको बताया और तस्वीरें भी दिखा रही हैं। badarinath आने वाले श्रद्धालुओं का आंकड़ा 15 लाख के पार जा सकता है। गंगोत्री धाम के कपाट भी 2 नवंबर को बंद कर दिए गए, जबकि यमुनोत्री धाम और द्वादश ज्योतिर्लिंग में एक केदारनाथ धाम के कपाट 3 नवंबर को शीतकाल के लिए बंद किए जा चुके हैं। इस बार बाबा केदार के दरबार में तकरीबन सोलह लाख बावन हजार श्रद्धालुओं ने अपनी हाजिरी लगाई, वो दर्शन करने के लिए पहुंचे। वहीं chardhamyatra को लेकर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने बयान दिया है। cmdhami ने कहा है, इस बार जिस तरह से लगभग 1 से 1.5 महीने तक पूरी आपदा की स्थिति बनी रही, सड़कें टूटी रही, भूस्खलन लगातार होता रहा, लेकिन बावजूद इसके अगर हम औसत निकालें तो 16.5 लाख से ज्यादा यात्राएं हो चुकी है। केदारनाथ यात्रा बड़ी है, लोग बड़ी संख्या में यहाँ पर पहुँचे, 16.5 लाख से ज्यादा श्रद्धालुओं ने यहाँ का रुख किया। तमाम चुनौतियों के बावजूद लोगों का आना ये दिखाता है कि कहीं ना कहीं हम सही दिशा में जा रहे हैं, लोगों का विश्वास बना हुआ है। अगले तमाम सालों में हम और भी बेहतर प्रदर्शन करेंगे, ये उम्मीद cmdhami ने जताई। देखिए,
इस बार जिस प्रकार से आपदा की स्थिति भी रही, लगभग एक से डेढ़ महीने पूरी आपदा की स्थिति के कारण से सड़क मार्ग टूट गया था, भूस्खलन हो गया था, लेकिन उसके बावजूद भी अगर हम एवरेज निकालें तो साढ़े सोलह लाख से भी ज़्यादा यात्रा हुई है केवल केदारनाथ जी की। बड़ी यात्रा है और लोग आए हैं और चुनौतियां होने के बावजूद भी लोगों का आना इस बात को दर्शाता है कि कहीं ना कहीं हम सही दिशा में जा रहे हैं। अगले सालों में हम और अच्छा करेंगे। जो शुरुआत के दिनों में कुछ परेशानियां हुई, आगे भविष्य में वो परेशानियां भी ना हों, अच्छी यात्रा चले, क्योंकि ये chardhamyatra हमारे यहाँ के सभी लोगों के लिए एक लाइफलाइन है और उसको अच्छा करना और भगवान बद्री विशाल की कृपा से, बाबा केदार की कृपा से, हमारे चारों धामों की कृपा से और अच्छी तरह से हम लोग आगे बढ़ेंगे।
वहीं अल्मोड़ा के सल्ट में हुई बस दुर्घटना के शोक में राज्य स्थापना दिवस की पूर्व संध्या पर प्रस्तावित सांस्कृतिक कार्यक्रमों को निरस्त कर दिया गया। उत्तराखंड सचिवालय dehradun में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में हुई उच्च स्तरीय बैठक में ये फैसला लिया गया। इस बैठक में सड़क हादसे पर गहरा दुख जाहिर करते हुए मृतकों के परिजनों के प्रति शोक संवेदनाएँ प्रकट की गई। सभी घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना की गई। मुख्यमंत्री धामी ने इस दौरान कहा, दुख की इस घड़ी में पूरी सरकार शोकग्रस्त परिवारों के साथ खड़ी है। अस्पतालों में भर्ती घायलों को बेहतर इलाज उपलब्ध करवाया जा रहा है। विभागीय अधिकारियों को निर्देश दिए गए कि घायलों के इलाज में किसी भी प्रकार की कोई लापरवाही बर्दाश्त नहीं होगी। मुख्यमंत्री ने इंस्ट्रक्शन जारी किए कि इस हृदय विदारक दुर्घटना के शोक में राज्य स्थापना दिवस की पूर्व संध्या पर जो कार्यक्रम प्रस्तावित थे, सांस्कृतिक कार्यक्रम होने वाले थे, उनके स्थान पर अब 8 नवंबर को प्रदेश के अंदर सेवा दिवस मनाया जाएगा। इस अवसर पर प्रदेश भर में सफाई अभियान चलाया जाएगा। नारी निकेतन, वृद्धाश्रमों, महिला आश्रमों में फल वितरण आदि सेवा के कार्य किए जाएँगे। वहीं पुलिस मुख्यालय dehradun में डीजीपी अभिनव कुमार की अध्यक्षता में बैठक हुई। इस बैठक में प्रदेश में अपराध की समीक्षा की गई। बैठक में निर्णय लिया गया कि राज्य में 10 नवंबर से पुलिस ओवरलोड, डग्गा मार, शराब पीकर वाहन चलाने वालों के खिलाफ व्यापक स्तर पर चेकिंग अभियान शुरू करेगी। इसके साथ ही अल्मोड़ा के सल्ट में हुए बस हादसे के बाद पहाड़ी मार्गों पर यातायात प्रबंधन का मुद्दा भी उठा। डीजीपी ने कहा, ओवरलोडिंग की वजह से जो सड़क दुर्घटनाएँ होती है उन्हें रोकने के लिए वाहन मालिक, ड्राइवर, कंडक्टर्स के खिलाफ रूप से मुकदमा दर्ज किया जाएगा, सख्ती बरती जाएगी। प्रदेश में पिछले 10 सालों में ओवरलोडिंग की वजह से बहुत सारे सड़क हादसे हुए हैं और कौन-कौन से ऐसे हॉटस्पॉट हैं उन स्थानों को चिन्हित किया जाएगा। विशेष कर यानी कि खास तौर पर वहां पर साइनेज बोर्ड लगाए जाएंगे, ग्लोइंग बोर्ड लगाए जाएंगे, क्रैश बैरियर लगाने के भी निर्देश जारी किए गए इस बैठक के दौरान। वहीं dehradun में कृषि मंत्री गणेश जोशी की अध्यक्षता में राज्य जैविक उत्पाद परिषद की 25वीं परिषदीय बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में जैविक कृषि के विकास एवं कार्मिकों से संबंधित विभिन्न प्रस्ताव प्रस्तुत किए गए। बैठक में जैविक उत्पाद परिषद के वर्तमान ढांचे की मजबूती के लिए सड़सठ नए पदों को सृजित किए जाने के प्रस्ताव को स्वीकृति मिली। मंत्री ने अधिकारियों को जैविक खेती के विकास के लिए कार्य योजना क्या कुछ बनाई जा सकती है, इसको लेकर निर्देश जारी किए। वहीं इस बैठक से पहले उन्होंने किसान भवन में लगी प्रदर्शनी के स्टॉल्स पर भी जाकर उत्पादों का जायजा लिया।
और धामी सरकार का संकल्प है कि 2025 में जब हमारा राज्य 25 साल का होगा, हम 50 प्रतिशत से अधिक जैविक होंगे। आज हम 30 परसेंट ऑर्गेनिक हैं। हमने संकल्प लिया है कि हमारे कम से कम पचानवे ब्लॉक की छियालीस बयानवे को हम ऑर्गेनिक करेंगे। आज हमारा एक जिला ऑर्गेनिक है रुद्रप्रयाग, हम पाँच जिलों को ऑर्गेनिक करेंगे, क्योंकि आज ऑर्गेनिक खेती में इतना फायदा है कि जो चीज़ उदाहरण के लिए जो चावल सौ रुपये किलो बिकता है, अगर वो ऑर्गेनिक जाता है तो उसका दाम ढाई सौ तीन सौ रुपये हो जाता है।
वहीं उत्तराखंड के सांस्कृतिक शहर अल्मोड़ा के ऐतिहासिक मल्ला महल में पाँच दिवसीय न्याय के देवता गोल्यूजू महोत्सव का आयोजन किया गया। इस महोत्सव का शुभारंभ केंद्रीय राज्य मंत्री अजय टम्टा और विधायक मनोज तिवारी के हाथों हुआ। बता दें आपको, इस कार्यक्रम के दौरान, इस महोत्सव के दौरान महिलाओं ने नगर के बाजार में भव्य कलश यात्रा निकाली। इस शोभा यात्रा में उत्तराखंड के साथ विभिन्न राज्यों की सांस्कृतिक टीमों ने हिस्सा लिया। वहीं विभिन्न स्कूलों के बच्चों ने भी शोभा यात्रा में शानदार प्रस्तुतियां दी। केंद्रीय मंत्री ने इस दौरान कहा, गोलू देवता न्याय के रूप में पूजे जाते हैं और समिति द्वारा इस महोत्सव में सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत आगे ले जाने का प्रयास किया जा रहा है, जिसका लाभ युवा पीढ़ी तक पहुंचाया जा सके। इस मकसद के साथ इस महोत्सव की जबरदस्त तैयारियां की गई है और पांच दिवसीय ये महोत्सव होने वाला है।
बहुत ही सौभाग्य है परम पूज्य हम सबके इष्ट, सबके परिवारों के देवता जिनके कारण से सबको रक्षा मिलती है, ऐसे गोलज्यू का ये पवित्र स्थान अल्मोड़ा। इसके मल्ला महल जो कि ऐतिहासिक और एक प्रकार से हम सबके कुमाऊं की राजधानी के रूप में जिसकी पहचान है, इस पवित्र स्थान में गोलज्यू महोत्सव के कार्यक्रम में आज के इस शुभारंभ के शुभ अवसर पर जो पाँच दिन तक ये महोत्सव चलना है, जिसमें स्थानीय कलाकारों के साथ साथ जो हमारी नई प्रतिभाएँ हैं उनको भी अवसर मिलेगा और साथ में ही गुजरात, महाराष्ट्र, हरियाणा, राजस्थान के कलाकार भी अपनी प्रतिभाएँ दिखाएँगे।
हमारे न्याय देवता के रूप में जय गोलू महोत्सव के नाम से ये यहाँ पर महोत्सव आयोजन हो रहा है और निश्चित रूप से इस भारतवर्ष के चाहे हमारे किसी भी प्रांत के लोग हैं, वो आप सब अपनी इस गोलू देवता पे आस्था व्यक्त करते हैं और ये हम सब का जैसा हम मानते हैं कि हमारे न्याय का देवता है। और इसी महोत्सव के माध्यम से हमारे यहाँ के जो स्थानीय कलाकार हैं वो हमारी संस्कृति से लोगों को रूबरू कराएँगे, जो हमारे पर्यटक यहाँ पर आएँगे और हमारी जो लोकगीत हैं, लोक गाथाएँ हैं, लोक परंपराएँ हैं और उसके उन्नयन के लिए लगातार यहाँ पर समिति के माध्यम से प्रयास हो रहा है।
वहीं गढ़वाल मंडल आयुक्त की अध्यक्षता में हरिद्वार रुड़की विकास प्राधिकरण की तिरासीवीं बोर्ड बैठक हुई। इस बैठक में 30 विभिन्न अलग अलग मुद्दों पर विस्तृत तौर पर चर्चा हुई, बातचीत हुई। खेल अवस्थापना सुविधाओं को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मानकों के मुताबिक विकसित किस तरह से किया जा सकता है, क्या कुछ प्रयास इस दिशा में किए जा रहे हैं, उनकी सराहना की गई। मानचित्र स्वीकृति में नियम के मुताबिक शिथिलता की स्वीकृति दी गई। भू उपयोग परिवर्तन के मामलों पर कानूनी और तकनीकी परीक्षण के बाद स्वीकृति का भी फैसला लिया गया। इस बैठक में हरिद्वार रुड़की विकास प्राधिकरण द्वारा विकसित पार्कों और विद्युत व्यवस्था का हस्तांतरण शहरी निकायों को करने का फैसला लिया गया, जिसके लिए संयुक्त निरीक्षण भी पहले करवाया जाएगा। वहीं रुड़की में रेलवे पुल के पास गिरे निर्माणाधीन पुल की जांच के लिए गठित उच्च स्तरीय टीम ने मौके पर पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू कर दी। इस दौरान टीम ने तमाम बिंदुओं की जांच की। साथ ही पुल निर्माण के लिए वहाँ पर जो श्रमिक पहुँचे थे उनसे भी पूछताछ की गई है, सारी जानकारी उनसे ली गई है। वहीं अब टीम जाँच रिपोर्ट अपर सचिव को सौंपेगी। इसके बाद इस मामले में शासन स्तर पर आगे कार्रवाई किया जाएगा, ये उम्मीद जताई जा रही है।
ऐसा हुआ इकतीस तारीख को ये एक घटना घटी थी और शासन ने इसको बड़े गंभीरतापूर्वक लिया। छुट्टी के दिन एक त्रिस्तरीय समिति का गठन किया गया था और वो आज समिति यहाँ पर आई है। उन्होंने आज साइट पे भी देख लिया है। अभी हम अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट्स हैं, वो सब देख रहे हैं। इसके बाद जो हमारी फाइंडिंग्स होगी वो हम अपने प्रमुख अभियंता महोदय को उपलब्ध करा देंगे। हाँ, एक देखा वो तो ब्रिज तो गिरा ही है, एक उसका बॉटम कॉर्ड जो था उसके वेटी कॉलम्स थे वो गिर गए हैं। अब उसके कॉजेज़ क्या हैं उसके सारा सारा वो परीक्षण किया जाएगा।
खबर पौड़ी से है, जहाँ थलीसैंण ब्लॉक के कपरोली गाँव में ग्रामीणों ने ग्राम प्रधान पर विकास कार्यों में धांधली और भ्रष्टाचार करने का आरोप लगाया। ग्रामीणों और आरटीआई कार्यकर्ता ने बताया, सूचना के अधिकार के तहत ली गई जानकारी में जो कार्य कागजों में दिखाए गई हैं, दरअसल वो धरातल पर कार्य मौजूद ही नहीं, जिससे ग्राम सभा में किए गए विकास कार्यों में बड़े पैमाने पर वित्तीय अनियमितताओं का पता चला। ग्रामीणों ने ग्राम सभा में दर्शाए गए विकास कार्यों को धरातल पर पूरे किए जाने की मांग करते हुए दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की भी मांग की। वहीं जब इस मामले में ग्राम प्रधान विमला देवी और प्रधानमंत्री प्रशांत सिंह रावत से फोन पर बातचीत की गई, उनसे सवाल पूछे गए तो वे गाँव से कहीं दूर होने का हवाला देते हुए अपना पल्ला झाड़ते हुए नजर आए। इस पूरे प्रकरण को लेकर मुख्य गिरीश गुणवंत विकास अधिकारी ने जाँच अधिकारी नामित करते हुए जल्द ही इस मामले की जाँच करते हुए उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया है।
मकान के दौरान एक जगह जगह की खुदाई हुई और खुदाई के दौरान ऊपर से गिर गया और इसी मकान के पत्थर पुराने यहाँ से निकाल के और वहाँ पे फिट कर दिया और एक लाख का बोर्ड लगा दिया गया। या तो ये पैसा इस मकान मालिक को मिले या फिर ये ये ठेकेदार को क्यों मिलना चाहिए? जी, हमारा कहने का मतलब ये है कि ये पैसा मकान मालिक को मिले। जी, ऐसे मामले हैं, बहुत सारे मामले हैं, कुछ हमने आपको बता दिए, कुछ अभी बताने बाकी रह गए। जी, ऊपर से ही ऐसा हो रहा है, ब्लॉक स्तर से ही मतलब ये बड़ी धांधली हो रही है। जी जी, हमारे हिसाब से तो जैसे नौ लाख का ठेका दिया गया था तो वो इनको दस लाख में पड़ रहा है। अगर उसको भी एक लाख उसमें है तो दस लाख का पड़ रहा है इनको। और जाहिर सी बात है कि अगर हम मकान का किसी को ठेका देते हैं तो उसकी चारों तरफ नींव देख के, सारा कुछ देख के हिसाब से ही देते हैं।
कोई इस तरह का आरोप है या कोई इस तरह की अनियमितता हुई है तो उसकी जांच करा ली जाएगी। और जो अभी जैसे आपने बताया तो इसके बारे में मैं जो वहाँ पे खंड विकास अधिकारी हैं उनसे उनको आदेशित कर दूंगा कि इसमें उसकी जांच कर लें, क्या मनरेगा की जो मजदूरी है वो पात्र व्यक्ति को ही मिल रही है या किसी अन्य को भी इस तरह से वहाँ पे कार्य दिया जा रहा है, तो उसके बारे में जांच करा ली जाएगी।
आरोप जो लगे
नहीं, वो उसमें जो जो भी इस तरह के अगर कोई आरोप है तो उसकी हम जांच कराएंगे और उसमें जो भी आवश्यक कार्रवाई होगी उसको करेंगे, तो उसको हम कराएंगे और उसमें जिले से किसी अधिकारी को भेज के उनकी।
ये पहले कोल्ड स्टोर था, तो गांव में बजट आया होगा घी ग्रोथ का, तो उन्होंने कहा ये बिल्डिंग यूज नहीं हो रही, ठीक है, इसको घी ग्रोथ बनाया। घी ग्रोथ बनाने के बाद इस पे 16 लाख का लागत है, इस पे जो बजट है 16 लाख का है, लेकिन वो 16 लाख कहाँ पे लगा?
कागजों में तो दर्शा रखा है वो काम, लेकिन धरातल पे वो काम हो नहीं रखा। कागज में तो है, डॉक्यूमेंट सब हैं, लेकिन धरातल पे वो काम है ही नहीं।
जो है प्रधान ने तो मतलब ऐसी अंधेर मचा रखी है यहाँ कि बाढ़ सुरक्षा दीवार कहाँ बनती है, जहाँ कटाव होता है जमीन का, वो धार में बना रखी है अपने निजी स्वार्थ के लिए, अपने मकान के मकान पे, है कि नहीं। जिस ने सामूहिक बनना था वो अपनी मकान, नए मकान पे वो दीवार दिखा रखी है।
नौ लाख का ठेका देखा, जब इसकी कटिंग हुई है, कटिंग के दौरान ही गिरा है। ये मेरे को अब पता लगा जब ये बोर्ड लगा है ना कि एक लाख रुपए, एक लाख रुपए से मुझे कोई मतलब नहीं है कि मेरे खाते में एक पैसे भी नहीं है।
वहीं हरिद्वार जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में जंगली जानवरों की दस्तक थमने का नाम नहीं ले रही। ताजा मामला बहादराबाद के खेड़ेली गांव के पास का है, जहां एक हाथी के आने से ग्रामीणों में दहशत का माहौल पैदा हो गया। हाथी को देखने के लिए राहगीरों की भीड़ वहां पर जमा हो गई। ग्रामीणों का कहना है वन विभाग जंगली जानवरों को उनकी आबादी को इधर शहरों में आने से, गांव में आने से रोकने में असमर्थ है, असफल साबित हो रहा है वन विभाग इस दिशा में। स्थानीय लोगों ने यह भी बताया कि वन विभाग को कई बार सूचित किया जाता है, बावजूद इसके समस्या का स्थायी समाधान नहीं हो पा रहा। ग्रामीणों ने वन विभाग से मांग की है कि जंगली जानवरों के लिए यहाँ पर मानव बस्ती में जो लोग रह रहे हैं उनकी रक्षा सुरक्षा के लिए, इन जंगली जानवरों से बचाव के लिए कुछ यहाँ पर कदम उठाए जाने चाहिए और वो प्रभावी कदम होने चाहिए ताकि इन जानवरों को मानव आबादी की तरफ आने से, इन बस्तियों में आने से, इन गांवों में आने से रोका जा सके। वहीं हरिद्वार डकैती मामले में मुख्य आरोपी सुभाष की पत्नी ताऊ और चाचा गिरफ्तार किए गए हैं। सितंबर महीने में श्री बालाजी ज्वेलर्स शोरूम में करोड़ों की डकैती हुई थी। कोर्ट से तीनों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी होने के बाद दिल्ली से उन्हें दबोचा गया। पुलिस के मुताबिक डकैती के बाद से ही तीनों आरोपी फरार चल रहे थे। इनकी गिरफ्तारी के लिए कई जगहों पर दबिश दी जा रही थी। आखिरकार दिल्ली में छिपे होने की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने टीम का गठन किया और धावा बोलते हुए इनके ऊपर इन तीनों को ही पकड़ लिया, हिरासत में ले लिया। तीनों आरोपियों से पूछताछ की जा रही है। उम्मीद है कि डकैती के बारे में और भी अहम जानकारियां सामने आ सकती है। वहीं थाना कनखल क्षेत्र से हरिद्वार पुलिस ने एक साधु को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार साधु इलाहाबाद हाईकोर्ट में अधिवक्ता के तौर पर 10 साल प्रैक्टिस कर चुका है। आरोपी साधु ने संपत्ति के लालच में अपने ही आश्रम की साध्वी के साथ दुष्कर्म कर उसका अश्लील वीडियो वायरल कर दिया था। आरोपी गिरफ्तारी से बचने के लिए बार बार अपने ठिकाने बदल रहा था। हरिद्वार कनखल पुलिस के मुताबिक पीड़िता साध्वी ने कनखल पुलिस को आरोपी साधु यानी कि अशोक कुमार वर्मा के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई थी। साध्वी ने अपनी शिकायत में कहा, अशोक कुमार ने उसके साथ जबरदस्ती की, अतरंग वीडियो बनाए और उसके बाद उन वीडियो को सोशल मीडिया पर वायरल कर उसकी प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाई। चलिए इसी के साथ उत्तराखंड की अहम खबरों में फिलहाल बस इतना ही। आप बने रहे Jantantra tv के साथ। नमस्कार।